हलो गुड मॉर्णिंग स्टुडेंट्स अपना टॉपिक चल रहा था इसमें अपने बात करें थे फाइलम की तो अपना फाइलम जो अपने कल देखा था निमेटोड निमोडोड में भी मैंने आपको बताया था कि वो एनिमल कैसे होंगे स्चुडो सिलोमेट एनिमल होते हैं आज अपने यहां पर बात करेंगे कि जो स्टुडो सिलोमेट के बाद में अपना जो आता है उसके अंदर आता सिलोमेट एनिमल सिलोमेट एनिमल को यहां पर यानि कि सिलोमेट जो एनिमल होंगे यानि कि दे गुई है जो एनिमल होंगे इन एनिमल के अंदर हम सबसे पहला फाइलम लेंगे कौन सह एने लिडा संग आपने नाम सुना ऊगा एन लिडा संग यह हायर वर्म होते हैं यह इट्श क्रमी जीने कहा जाता यह उच्च क्रमी कहलाते हैं क्योंकि यह जो सह एर यह याए की हायर वर्म होते हैं जिनको किस में रखा गया है एंड़ा के अंदर एंदर रखा गया है ! यह जो एंड़ीड़ा संके अनिमल होते है यह क्रमी रूपी अनिमल होते है शरीर के उपर क्या पाए जाए जाएग आपर सैग्मेंटेशन पाया जाते है छोटे छोटे वलेयाकार सरशनाय पाई जाती है शरीर के अंदर क्या पाई जाएगी वास्तविक देगुआ इन में क्या होती है उपस्तित होती है इसलिए इन्हें क्या बोले जाता है सीलोमेट एनिमल कहा जाता है इसकी यानि कि annuos यह जो शब्द है इस संग की उत्पति होती है यह उत्पति किससे होगी लेटिन भाषा के शब्द से होगी और लेटिन भाषा का जो शब्द होगा वो कौन सा होगा annuos annuos शब्द से होगी और annuos शब्द का मतलब यहाँ पे लेया जाता है जिसका अर्थ होते हैं छोटे वल है तो यह यानि कि इनकी बोड़ी यानि कि यह जो एंड़ा संग के जो एनिमल होगे इनके शरीर के उपर छोटे छोटे रिंग लाई के स्ट्रक्चर पाई जाएगी ज जो शरीर होता है वो विखंडित होता है और वलय यानि कि यहां पर शरीर के उपर वलयाकार वलयाकार खंड पाए जाते हैं और यह जो वलयाकार जो खंड होते हैं यह वलयाकार खंड ही क्या होते हैं छोटे छोटे रिंग लाई कि स्ट्रक्चर होते हैं लेकिन लीनियस जो कि जो सभी को मल शरीर वाले वाले जो चड़ा गया यहां पर पर बात करें जो लेम्हार्ग साइंटेस्च लेमार्क लेमार्क ने हायर रेनесьवल के लिए हाय यानि ужас नघरक रुन कि लिए एक संग की स्तापना की और उस संग का क्या नाम रखा गया अनलीडा संग रखा गया क्योंकि इस एनलीडा संग के अंदर यहां पर जो शब्ध एनिगर्क इसकी इसका जो अमीन होगा वो होगा छोटे वले और ये छोटे वले होगे यानि वलाकार खंड होगे और ये शरीर के उपर क्या होगे प्रिजेंट होगे तो ये बात हुई इनके यानि की शब्द किस से होगा इसका यानि यहां पे कि कौन से शब्द का लेटिन बाजा के शब्द रखागा उनको तो वर्मिस में रखा लेकिन ले मार्क ने किसमें रखा उच्छतर कर्मियों को जिनकी बॉड़ी के उपर सैग्मेंट्स पाया जाते उनको किसमें रखा एनेड़ा संग के अंदर रखा यह अपनी यहां पर बात होती है अब आपन बात करेंगे कि जो संग के जो जनतू होते हैं यह इस्तली आवास में भी पाये जाते हैं इस्तली आवास के साथ साथ ही किसमें पाये जाएंगे जली आवास में भी यह पाये जाते हैं अब बात करेंगे अपन साइलेंट यहां पे करेक्टर्स की साइलेंट फीचर्स की बात करेंगे कि जो एन ऻन्ग तंत्र संगठन किस प्रकार का होगा अंगन तंत्र संगठन किस प्रकार य। इसमें संगठन पाया उन्द प्रटर। पाए ज संग को वॉलिए क्ला भंट्रोग स्वेस्ण जॉर्र। किसुन भालत सम्ट था सकते स्थे醒े कि यह जो एनिमल होंगे इन में बाइलेटरल सिमेट्री पाई जाएगी यानि द्वी पार्स में सम्मीति इसमें पाई जाएगी और यह एनिमल कैसे होंगे ट्रिपलो ब्लास्टिक होंगे ट्रिपलो ब्लास्टिक को क्या बोल सकते हैं त्री कोरकी त्री कोरकी एनिमल होते हैं साती सात ये कैसे होंगे? वंलाइक होंगे? वंलाइक क्रमी रूपी रूपी ये एनिमल होते हैं Next अपने बात करें कि जो एलेडा संग के जुआ जंतु होते हैं इनके बॉड़ी के उपर क्या पया जाता? वे खंडन रूप में खंडन पाया जाते हैं यानि segmentation पाया जाता है खंडन पाया जाता है यह खंडन भी किस प्रकार का होगा खंडन के दोरान यानि body में क्या पाय जाएगी यहां पे siloam पाय जाएगी और siloam भी किस प्रकार की होगी true प्रकार की वास्तविक प्रकार की इसमें सिलों पाई जाती है और यह कैसे होता है यह जो देगुआ होगी साइजो सिलिक प्रकार की होगी साइजो सिलिक प्रकार की इसमें देगुआ पाई जाएगी जिसे बोले जाता है दिन गुहा दिन गुहिये यह एनिमल होता है दिन गुहिये के साथ-साथ मैं विपाटन पाया जाता है विपाटन की क्रिया किस प्रकार की होगी मीजोडम में विपाटन की क्रिया होगी यानि स्प्राइटिंग का इसमें रोल होगा अब बात करें इनकी जो यहां पर बोड़ी वोल होती है देवित्ती जो होती है इस देवित्ती में एक इस तरी यहां प यहां पर बात करेंगे हम इस्तंभाकार कि सा यह स्लज्ड बनी होगी अधिछरल अधीचर्म को हम पोलेंगे यहां परốngड़ी कि दर्मिस से बनी होगी है Waiting मिसें बात करें कि EPA लोपर जो पायाता है वो पाया जाता है UT अबरन क्यूटिकल का एक आवरण पाया जाता है जो बाहरी आवरण होता है और इस आवरण में यहाँ पे क्यूटिकल के आवरण के अंदर दो प्रकार की मसल्स पाई जाती है एक तो पाई जाती है अनूधेरिये पेसियां अनूधेरिये पेसियां और अनूधेरिये पेसियों के सास साथ कौन सी पाई जाएगी वर्तुल पेसियां इसमें पाई जाती है तो यहां पे जो क्यूटिकल का आवरण जो बाहरी आवरण पाया जाता है यह बाहरी आवरण किस प्रकार का होगा यहां पे इसके अंदर बाहरी आवरण में किस प्रकार की मसल्स पाई जाएगी अनूध किस प्रकार का होगा इस गमन में इस पाइलेट्स पाई जाएगे यानि शूख पाई जाएंगे क्या पैरा पूडिया पाई जाएंगे तो कौनसी प्रकार की यहां पे यहां पे लोको मोशन के लिए यानि यहां पे गमन के लिए कौनसी ओर्गन हेलपफुल होंगे तो अपन के अंदर यहां पर गमन के लिए क्या पाए जाएंगे लोकोमोटरी ओर्गन पाए जाएंगे तो यहां पर गमन के लिए काईटीन के शूक पाए जाते कौन से शूक होंगे काईटीन के काईटीन शूक इसके अंदर पाए जाएंगे इस पाइन जिने बोलेंगे यहां पर पाई जाएंगे यहां पे पेरा पोडिया पाई जाएंगे पेरा पोडिया इन पेरा पोडिया को क्या कहा जाता है पार्षव पाद कहा जाएगा पार्षव पाद के साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ- इसके प्रते खंड में पार्स की और एक एक जोड़ी क्या पाए जाएंगे पार्स की तरफ पाए जाएंगे यह एक एक जोड़ी क्या कहलाएंगे पैरा पोडिया कहलाते हैं क्या कहलाएंगे पैरा पोडिया कहलाते हैं जो किसमें सायक होते हैं पैरा पोडिया गमन में सायक ह होते हैं अब बात करें जो इंके अंदर मैंने आपको बताय है चो as Busan 2 प्रकार की डेगवा होगी और इस लिगवा के अंदर क्या प्रजेंट होगा देह गुहा और सइसोसिलिक प्रकार की निया घुअ बता ही में आप GO तो सीलोमिक फ्लूड में क्या प्रजेंट होती है सेल्स भी पाई जाएगी सेल्स के साथ कारपल्स पाई जाती है जिने क्या कहा जाता है कणिकाएं कहा जाता है तो इस सीलोमिक फ्लूड में क्या प्रजेंट होगी एक अधो चैनब काई आ पायी जाती है को, सिकाँ में पाई जाती है अब अपन बात करेואा इनके इनके अंदर जो अल्मेंक्टरी कैनाल होती है आहरणाल जो होती यह यह आहरणाल कैसी होगी सरल प्रकार की होगी सरल ख дело log Krpl की समस्साया अपन क्या बोलेंगे complete प्रकार की simple प्रकाल की इसमें क्या प्रेजेंट होगी elementary canal पाई जाएगी और यह elementary canal कैसी होगी यहाँ पे complete प्रकार की पूर्ण प्रकार की होगी और पूर्ण भी कैसी होगी इसके जो आकरती होगी वो लंबी नलाकार सरसना होगी पाचन के लिए कई सहो गईिंदब रिज्टानां लटा 14 गाल अभी नली। के किे को डाइजेशन यहां पे कैसा होगा मल्टी सेल्लर प्रकार का यहां पे एक्स्रा सेललरी बोल सकते हैं तो यहां पे बहु कोसी किये या बहिर कोसी किये भी बोल सकते हैं बहिर कोसी किये प्रकार का यहां पे क्या होगा digestion इसमें पाया जाएगा अब अपन बात करें कि इनके अंदर जो circulation होता है ब्लड का जो circulation चलता है तो जो अब आपको पता है यहाँ पे circulatory system दो प्रकार के होते हैं एक तो उता open type एक उता close type आप ध्यान रखना कि एनरिडा संग ही एक एसा संग है जिसमें बंद प्रकार का परिसंचरन तंत्र पाया जाता है तो यहाँ पे हम क्या बोलेंगे कि इसमें जो यहाँ पे रक्त परिसंचरन होता है रक्त परिसंचरन तंत्र किस प्रकार का होगा यहाँ पे close type होगा यहाँ पे बंद प्रकार का होगा और बंद प्रकार में हम क्या बोलेंगे यहां पे, कि जो यहां पे रक्त जो बैता है, यह रक्त किस में बैएगा यहां पे रक्त वाहिनियों में, और रक्त वाहिनियों के अंदर ही क्या होगा, रक्त का जो बहा होगा, उकिन में होगा, ब्लड वैसल्स में होगा, रक्त वाह होगा んな रगत वाहिनियो हमें ही क्या प्रेजेंट होगा यहां पर ही इमो गलोबीन पाया जाएगा ही मोगलोबीन के साथ ہी हम बोल सकते हैं अपको पता ये ससर्फन वर्नक होते हैं एक और वह ता है इरित्ट्रो क्वैनिन यह भी क्या होते है सोशन् वर्द नक हहने रैस्पिरेटरी पिगमेंट कह लाते हैं तो यहां पे एरिथ्रो ही मोगलोविन इर्ष रोकविनिंगत ब्लाज्मा में प्लाज्मा में घुले होते हैं अब हैं पर बात करें definitive respiratory यानि ररेस्पारईशन की बातों को अब इसी के सासा हम बात करेंगे कि इसमें क्या प्रजेंट होते हैं ृधुकर पाद पाया जाते हैं। तो यहां पे हम बात करेंगे कि जो respiration होता है respiration की जो क्रिया होती है, respiration mechanism है, यह respiration mechanism किस तौरा होगी यहां पर, आदृ दौचर के दौरा होगी आदृ तौचर और इसी के साथ साथ पेरा पोडिया जो प्रेजेंट थे आपको बताया था मैंने पेरा पोडिया लोकोमोटरी ओर्गन होते हैं इन पेरा पोडिया वे सिर सिर के उपर की और प्रेजेंट होते हैं यानि कि सिर के बाहरी तरफ बोल सकते हैं तो सिर के उपरी या बाहरी और पर क्या प्रेजेंट हो गए यहां पर बाहरी और पर गिल पाय जाते हैं एक्स्टर्नल गिल प्रेजेंट होते हैं और इक्स्टरनल गिल के द्वारा ही यह क्या करते हैं, शोशन की क्रिया करते हैं, शोशन की क्रिया किस-किस के द्वारा हो गई यहां पर आदर त्वचा के द्वारा हो गई, साती सात पैरा पोडिया वस्टिर के उपर वाले भाग पर क्या प्रजेंट होते हैं, एक्स्टरनल तो एनेरिडा संग के जो जन्तूओं के अंदर आपको पता है कि शरीर के उपर क्या पाए जाएंगे खंड पाए जाएंगे और यह खंड भी कैसे होता है metamerically segmentation वाले होते हैं यानी कि आंत्रांगों के अंदर इनमें क्या पायी जाता है यहां पे खंडन पायी जाता है अब इनमें क्या होगा कि खंडिये रूप से विन्यासित यहां पे क्या होता है कि शरीर के इंदर कुंडलित नलीकाकार सरश्नाय पाई जाती है कार structure या रचना है पाई जाती है इनननली का कार सरचना को यह क्या कहा जाता है नैफरीडिया नैफरीडिया और यह नैफरीडिया किसमें सायक होता है excretion की क्रिया के अंदर ये क्या होते हैं helpful होते हैं इसी के द्वराई क्या होता है यहां पर इन्हें व्रकक कहा जाता है जो क्या करता है excretion में helpful होते हैं अब इनके अंदर बात करें कि इनके अंदर जो nerve system होता है यहां पर nerve system की बात करें तो neuf system किस प्रकार का पाया जाएगा well developed प्रकार का यानी बोल सकते हम सू विकसित प्रकार का क्या पाया जाता है इसमें तंत्री का तंत्र पाया जाता है यह बाचल रही एनिडा संग की इसके अंदर अपने animal ले सकते हैं جिसे केचु अवगर है तो उनके अंदर जो nerve system होता है वो कैसा होता है well-developed प्रकार का nerve system इसमें पाया जाता है इसी के अंदर क्या प्रजेंट होता है एक जोड़ी यहां पर प्रह मस्तिक्स गुच्छक के अंदर हम बात करेंगे इसमें मस्तिक्स वाला भाग brain portion भी इसमें पाया ज जाते हैं और यहां पर तंत्रीका रज्जू के प्रत्यक खंडे में यहां पर गेंगलिया पाया जाते हैं जिन्हें क्या बोले जाता है यहां पर गुच्छक कहा जाता है तो यहां पर क्या प्रजेंट होंगे गेंगलिया पाये जाएंगे और उन गेंगलिया के भी पार्ट् गुच्छक प्रेसेंट होते हैं और इसमें एक दोहरी यहां पर दोहरी क्या बोलेंगे यहां पर अधर तंत्री का रजू इसमें पाए जाते हैं एक दोहरी अधर तंत्री का तंत्री का रज्जू इसमें क्या होंगे ये नौ सस्टम से ही connected अधर तंत्री का रज्जू इसमें पाए जाएंगे और यहां पर तंत्री का रज्जू के प्रतेक खंड में इस तंत्री का रज्जू के प्रतेक खंड में क्या निकले वे रहेंगे गुच्छक निकले वे रहे जिनने क्या बोला जाता है गेंग्लीयन कहा जाता है और इस गुच्छक से बाहर की तरफ पार्ट्स्वीकी और क्या निकली हुई रहेगी पाट्श्व तंत्रीकाई निकलती है। तो यह होगए अपने नौफ सिस्टम के बारे में। अब बात करें इनमें जो यहां पे सेंसरी ओर्गन होते हैं, सव्वेदांग जो होते हैं। यह सववेदांगों में अपन लेंगे, इस परसक लेंगे, इस परसक के सासाथ इनमें क्या पाया जाता है, पैल्प पाया जाता है, यहाँ पर यहाँ पर जो कमबाउंड यहाँ पर क्या परजेंट होगी, आइस पाया जाएगी, यहाँ कि लेंस युक्त जिनें बोल सकते हैं वो eyes present होगी और यहाँ पर photo receptor प्रकारगी क्या पाई जाएगी cells पाई जाएगी और test यहाँ पर क्या प्रजेंट होगी birds यानि कलीका हैं भी इनमें पाई जाएगी तो सव्वेदांगों के रूप में अपन लेके चलें कि सव्वेदांगों में इनमें क्या क्या प्रजेंट होगा तो यहाँ पर सव्वेदांग में सव्वेदांग के अंदर मैंने बताया क्या प्रजेंट होगे इस परसक पाई जाएगे इस परसक के सासा अपन बोलेंगे यहां पे लेंज से युक्त क्या प्रेजेंट होंगे इनमें नेत्र पाई जाएगी फोटो रेसेप्टर प्रकार की यहां पे क्या प्रेजेंट होगी सेल्स पाई जाएगी जिनको क्या बोल जाएगा प्रकास ग्राही कोसी काई कोशी काएं तो प्रकास ग्राही प्रकार कि इनमें क्या प्रेजेंट होगी कोशी काएं पाई जाएगी तता साथ ही क्या प्रेजेंट होगी स्वाद कली काई भी इनमें प्रेजेंट होती है यह होंगे यहां पे सवेदांगों के रूप में प्रेजेंट next class के अंदर अपन इन में character की बात करेंगे कि इसके अंदर reproduction किस प्रकार का होगा यहाँ पर development किस प्रकार का होगा इनके अंदर यहाँ पर जो gonards के लिए जो glands होगी वो कौन-कौन सी होगी इनके अंदर यह कैसे animal होगी तो detail में next class में classification भी देखेंगे तो आज के लिए इतना ही thank you